Hello everyone, आप सबको पता है कि आज मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की तरफ से इंडिया का बजट पेश हुआ है for the financial year 2023 to 24, जिसमें एक बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट हुआ है। मिडिल क्लास वालों के लिए तो एक राहत का बात है कि अगर आपका Income Up To 7 Lakhs है तो आपको कोई भी इनकम टैक्स पे करना नहीं पड़ेगा। अगर आप आईटीआर सबमिट करते हैं तो उसमें आपको nil रिटर्न सबमिट करना पड़ेगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि कैसे आप nil रिटर्न सबमिट करेंगे, कैसे अगर आपका इनकम 7 लैक्स के अंदर होगा तो वो nil रिटर्न कैसे सबमिट हो रहा है, और आपको न्यू जो करंट जो हम लोगों का टैक्स स्लैब है उसके बारे में भी इस वीडियो में मैं बात करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। तो आप लोगों को बहुत ही इजी वे में समझाने के लिए मैंने एक एक्सेल में हम लोगों का प्रीवियस जो इनकम टैक्स का स्लैब था और अभी करंट जो इनकम टैक्स का स्लैब है वो मैं प्रिपेयर कर लिया हूँ, और उसके साथ जो कैलकुलेशन है कैसे आपका 7 लैक्स का इनकम जीरो टैक्स पेबल के अंदर आ रहा है वो भी मैं एक प्रिपेयर कर लिया हूँ। तो आपको समझने में बहुत ही आसानी होगा कि क्यों ये आपका 7 लैक्स का इनकम जीरो टैक्स पेबल के अंदर आ रहा है। तो पहले आपको एक बात बता देता हूँ कि ये जो इनकम टैक्स का स्लैब इधर पे मेंशन किया गया है ये जो इंडिविजुअल जो, अ, बिलो 60 का एज है उसके लिए एक प्रिपेयर किया गया है। बाकी जो सीनियर सिटीजन और बाकी जो इनकम टैक्स का स्लैब है वो मैं इधर पे मेंशन नहीं किया हूँ, उसके लिए एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, करंट स्लैब जो भी अपडेट आया है। तो इसमें मैं आपको जस्ट बताने जा रहा हूँ कि 7 लैक्स का अगर आपका इनकम है तो आप कैसे इसको जीरो, अ, टैक्स पेबल के अंदर लेके आ सकते हैं। तो पहले हम लोगों का जो इनकम टैक्स का जो स्लैब था उसमें 2.5 लैक्स तक nil था, अभी करंट ये चेंज होके हो गया है अप टू 3 लैक्स तक nil हो चुका है। और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है 2.5 से लेके 5 तक था आपका 5%, इसको चेंज करके कर दिया है 3.3 टू 6 लैक्स तक कर दिया है 5%। 5 टू 7.5 लैक्स के लिए 15% था, ये अभी हो गया है 6 टू 9 लैक्स के लिए 10%, 7.5 लैक्स टू 10 लैक्स के लिए था 20%, अभी चेंज होके हुआ है 9 टू 12 लैक्स के लिए 15%, और एबव 10 लैक्स के लिए था आपका 30%। यहाँ पे एक चेंज हुआ है 12 टू 15 अगर आपका इनकम टैक्स होगा तो वो हो गया है 20%, एबव अगर 15 लैक्स के ऊपर होगा तो उसमें आपका आ गया है 30%। ये हो गया आपका जो इनकम टैक्स का जो स्लैब है उसमें जो चेंजेस हुआ है वो। अभी आते हैं कि आपका नेट इनकम अगर 7 लैक्स आ रहा है तो उसमें आपका जीरो टैक्स पेबल कैसे क्लिक कैलकुलेट हो रहा है।
अगर आप पहले इनकम टैक्स सबमिट कर चुके हैं तो आपको पता होगा कि नेट इनकम क्या है। आपका जो भी ग्रॉस इनकम होता है उसमें से जो जो डिडक्शन आपको मिलता है, जैसे कि 80C, 80D, 80E, ऐसा बहुत सारा डिडक्शन होता है अंडर सेक्शन, वो सब डिडक्शन होने के बाद जो आपका इनकम रहता है वो होता है आपका नेट इनकम। ये नेट इनकम अगर आपका 7 लैक्स हो रहा है तो उसमें आपको आपका जीरो टैक्स पेबल आप सबमिट कर सकते हैं। वो कैसे कैलकुलेट हो रहा है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। आपका टोटल नेट इनकम आ गया आपका 7 लैक्स। इसमें अभी क्या हो रहा है, 7 लैक्स में फर्स्ट जो आपका 3 लैक्स है वो आपका नील हो रहा है, क्योंकि आपका अभी हो चुका है अप टू 3 लैक्स तक नील हो गया है, तो इसीलिए आपका फर्स्ट जो 3 लैक्स है वो आपका नील हो गया। नेक्स्ट आपका 3 टू 6 लैक्स का जो स्लैब है उसमें आपका टैक्स रेट आ रहा है 5%। तो अभी आपका 7 लैक्स से अगर 3 चला गया तो अभी 4 लैक्स है। 4 लैक्स में से फर्स्ट जो 3 लैक्स गया आपका 3 टू 6 लैक्स का जो स्लैब है उसके अंदर, उसमें आपका 5% इसमें इनकम टैक्स लग रहा है, जिसका टोटल अमाउंट आ रहा है 15,000। तो उसके बाद आपका नेक्स्ट बचा हुआ है और एक, एक आपका 1 लाख, क्योंकि आपका थ्री, थ्री प्लस थ्री आपका इधर पे 6 लैक्स हो गया है। तो बाकी जो 1 लाख है वो आपका कौन सा स्लैब में आ गया, 6 टू 9 लैक्स का जो स्लैब है उसमें आ गया। और इसमें क्या है, इसमें है आपका इनकम टैक्स का रेट है 10%। तो ये 1 लाख के ऊपर आपका 10% इनकम टैक्स लगेगा, तो उसका टोटल वैल्यू हो गया आपका 10,000। तो अभी आप देखिए आपको टोटल टैक्स पेबल जो है वो आपका आ गया 25,000, 25,000 आया ना टोटल। लेकिन आपको ये 25,000 पे नहीं करना है, क्योंकि आपका यहाँ पे और एक डिडक्शन मिलता है अंडर सेक्शन 87A। 87A में आपका पहले जो डिडक्शन था वो था 12,500, 12,500, लेकिन अभी ये इनकम टैक्स स्लैब में इसको चेंज करके अभी हो गया है 25,000। ठीक है, तो आपका अगर इंडिविजुअल है तो आपका एनुअल जो टैक्सेबल इनकम अगर अप टू 7 लैक्स के अंदर आ रहा है तो आप ये एलिजिबल है, ये 25,000 का आप रिबेट ले सकते हैं। कौन सा सेक्शन में, अंडर सेक्शन 87A। तो 87A में आपका 25,000 आपका रिबेट मिल गया, आपका डिडक्शन मिल गया। आपका टोटल टैक्स पेबल कितना हुआ 25,000 और आपको रिबेट मिल गया 25,000, तो आपका नेट पेबल, नोट नेट जो टैक्स पेबल है वो आपका जीरो हो गया। तो ऐसे करके अभी जो करंट जो अपडेट आया है, जो आपको 7 लैक्स तक आपको नील बताया जा रहा है, इसका कैलकुलेशन, बैक कैलकुलेशन ऐसा ही हो रहा है कि आपका टैक्स जो है वो आपका टोटल 25,000 आपका आ रहा है, लेकिन ये अंडर सेक्शन 87A में वो आपको रिबेट मिल जा रहा है 25,000 का, इसीलिए आपको जीरो टैक्स पेबल हो रहा है। तो अगर आपका 7 लैक्स का आपका, आपका नेट इनकम है तो आप ज़रूर आपका आईटीआर सबमिट कीजिए, जिसमें आपको टोटली आपको zero tax payable, net payable जो है वो आपको जीरो टैक्स पेबल होगा। तो अगर मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर कीजिए। Thank you.